Hello everyone, hope you all are doing good. So here is a opportunity. जैसे आप सबको पता है कि जो बच्चे मतलब इंटरेस्टेड हैं आगे जाके टीचर बनना चाहते हैं और वो B.Ed का कोर्स करना चाहते हैं। सो, आपको पता लग गया होगा ये जो डिटेल है, ठीक है जी, ये डिटेल आई है, डिटेल शेड्यूल है ये उन टीचर्स के लिए, फ्यूचर टीचर्स के लिए, ठीक है, जो B.Ed में admission लेना चाहते हैं और एक टीचर बनना चाहते हैं, ठीक है। सो, किस दिन आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है, आपको रोल नंबर्स कब मिलेंगे, ऑनलाइन आपको प्रोस्पेक्टस कब मिलेंगे, आपके रजिस्ट्रेशंस कब होंगी, सारे डिटेल मैं अभी आपको बताऊंगी वन बाय वन अच्छे से, ठीक है, ताकि आप अगर B.Ed में admission लेना चाहते हो, आप इंटरेस्टेड हो फॉर बीइंग अ टीचर, तो आप अपनी admission ईजिली ले सकते हैं, ठीक है। जिनको क्लैरिटी नहीं है कि कैसे admission लें, बहुत बच्चे हैं जो कंफ्यूज हैं, तो वो admission कैसे लें वो सब मैं आपको बताऊंगी। बाकी अगर जैसे ही आप admission ले लोगे, as you very well know कि मैं B.Ed और M.Ed दोनों के नोट्स प्रोवाइड करती हूँ, ठीक है। यूट्यूब पे आपको सारे सब्जेक्ट वाइज, सेमेस्टर वाइज सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगी वो, ठीक है। But before that let's see कि क्या क्या शेड्यूल है, वन बाय वन सारा देखेंगे। First, date of availability of the prospectus and online registration form. ये जो आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, ठीक है, PU Chandigarh के, ठीक है, Punjab University Chandigarh के जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स हैं आपको 14 जून 2024 को देखने को मिलेंगे, फोर्टीन्थ जून को, ठीक है। और लास्ट डेट कब है सबमिशन की? लास्ट डेट 15 जुलाई है, बहुत टाइम पड़ा है, ठीक है। आराम से सोच के अगर आपको लगता है कि आपको admission लेनी चाहिए B.Ed कोर्स में, ठीक है, तो आप ले सकते हैं। फोर्टीन्थ को स्टार्ट हो गई थी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और लास्ट डेट कितनी है? 15 जुलाई है, ठीक है। और इसके सबमिट करने के बाद आपको एक लॉगिन आईडी मिलेगी और एक पासवर्ड मिलेगा, उसको संभाल के रखना है, आगे जाके काम आएगा आपके। Then last date to deposit a fee, online mode के थ्रू आपकी फ़ीस जाएगी। लास्ट डेट फ़ीस देने की 18 जुलाई है। उसके बाद अगर आप लेट फ़ीस देते हो, ठीक है, तो आपको एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ेंगे या admission बंद ही हो जाएगी, ये डिपेंड करता है उन पे। देन लास्ट डेट आपकी फ़ोटोग्राफ अपलोड करने के लिए, आपकी सिग्नेचर वगैरह जितनी भी इंफॉर्मेशन डिटेल आपने सबमिट करनी है, ठीक है, वो लास्ट दिन है 21 जुलाई। डेट्स ध्यान रखना, 21 जुलाई। I hope इतना समझ आ गया आपको, ठीक है जी।
तो उसके बाद आपके जो एडमिट कार्ड्स हैं वो ऑनलाइन आपको देखने को मिलेंगे, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट पे जाके। कैसे करेंगे डाउनलोड? वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ पे आप अपनी जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड दिया था ना आपको 15 जुलाई को मिला था, वो पासवर्ड और लॉगिन आईडी आपको फिल करनी है और वहीं पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और आपको ईमेल पहुंच जाएगी कि ये आपका एडमिट कार्ड है, ठीक है, 26 जुलाई को। उसके बाद candidates who have not completed their form but have paid their fee can complete their form paying a late fee. जो बच्चे बाई चांस हाफ फिल कर चुके हैं और उन्होंने ऑलरेडी मतलब पे कर दिया है या मतलब सिर्फ उन्होंने फॉर्म फिल किया है और पे नहीं किया, तो उनको लेट फीस लगेगी। जैसे मैंने अभी बताया, लेट फीस मतलब जितने दिन होंगे, मतलब पर डे का 500 रुपये, ठीक है। और 22 जुलाई से लेके 30 जुलाई तक 10 बजे से लेके 4 बजे तक, सैटरडे संडे नहीं होगी, ठीक है। I hope this is clear. और एग्जामिनेशन सेंटर आपके चंडीगढ़ और लुधियाना ही होंगे और कोई नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने रजिस्टर नहीं किया या फीस नहीं पे की, तो उनको लेट फीस कितनी लगेगी? 1500 रुपये लगेगी, अलॉन्ग विद जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। कितनी तारीख? 22 जुलाई ही है, ठीक है। Then date by which admit card roll numbers will be issued who have completed their form by paying the late fees. अब आपने लेट फीस भी दे दी और जो बच्चे हैं जिन्होंने पहले ही मतलब फिल कर दिया था सारा फॉर्म, उनके एडमिट कार्ड्स कब आएंगे? फर्स्ट अगस्त 2024 को, ठीक है जी। और एंट्रेंस टेस्ट आपका कब होगा? डेट एंड टाइम क्या है? 4 अगस्त को आपका पेपर होगा 2024। टाइम क्या है? 10:30 से लेके 1 बजे तक दोपहर के टाइम आपका पेपर होगा, ठीक है। और आपकी पेपर हो गया, फिर 8 तारीख को आपकी जो आंसर शीट्स हैं आपको देख, आंसर कीज़ है ना, आपको वेबसाइट पे देखने को मिल जाएंगी। जो आप पेपर दे के आए हो उसके आंसर्स आपको मिल जाएंगे 8 तारीख को। Last date for the submission of objection of answer key. अब अगर आपको ऑब्जेक्शन है कि मेरा क्वेश्चन सही है, आपने गलत कर रखा है, तो आप ऑब्जेक्शन पुट कर सकते हो 10 अगस्त तक, ठीक है। उस ठीक है, 10 अगस्त तक आप ऑब्जेक्शन दे सकते हो, उसके बाद कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा फिर, ठीक है। Display of seats and subject combination available in the colleges. फिर आपको कॉलेजेस बताए जाएंगे जिसमें आपकी सीट आई है, किस दिन बताए जाएंगे? 13 अगस्त को, ठीक है। Then updating of qualifying degree marks by the candidates. अब जो आपने क्वालिफाई कर ली है, अगर आपने ऑलरेडी मास्टर डिग्री कर ली है या कोई और बैचलर डिग्री की है, तो उसका सारा क्वालिफिकेशन वगैरह आप उस कॉलेज में सबमिट करवाओगे by the fifth August to fifteenth August, ठीक है। फिर एंट्रेंस टेस्ट आपके रिजल्ट हैं, जो एंट्रेंस टेस्ट हुआ था उसके जो रिजल्ट्स हैं एटीन्थ अगस्त बाय आठ बजे शाम तक आपको देखने को मिल जाएंगे। I hope this is clear. ठीक है, बस इतनी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। बाकी फर्स्ट ऑनलाइन काउंसलिंग आपकी, सेकंड ऑनलाइन काउंसलिंग, ये बात की बातें हैं। द फर्स्ट थिंग इज़ कि आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी डेट्स क्या हैं और उस अकॉर्डिंग आप जाके फटाफट से आपके फॉर्म फिल कर लीजिएगा। ठीक है, बट जो मेन डेट है यहाँ पे आपको पता होनी चाहिए कि जो लास्ट डेट है अठारह जुलाई लेके चलो, तो फटाफट से अपना सारा कुछ फॉर्म्स वगैरह फिल कर लो, रजिस्टर कर दो। ठीक है, क्योंकि टाइम स्टार्ट हो गया है, पंद्रह जुलाई जुलाई तक का आपके पास टाइम है। ठीक है, so all the very best for your future. ठीक है जी, and keep supporting, keep subscribing अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए, ठीक है जी, जुड़े रहिएगा। Thank you very much.